नमस्कार दोस्तों आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PCSMP Tech में दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरह से आप PCSMP Hyper Retail Software का यूजर बना सकते हैं मान लिजिए आप multiple counters operate कर रहे हैं या single counter पर operate कर रहे हैं तो admin के अलावा यानि कि जो admin है जो store का honor है उसके अलावा अगर कोई और operator software को operate कर रहा है तो आप उसके लिए user ID create कर सकते हैं और उस user ID पर जो भी आप privilege दिना चाहिए कि वो operator किस-किस forms को access कर सके वो bill बना सके वो bill को edit ना कर सके या वो purchase entry ना कर सके या purchase entry कर सके इस तरह से sales report देख सके या ना देख सके इस तरह के जो features हैं वो किस तरह से आप on-off करेंगे किसी operator के लिए तो चलिए start करते हैं सबसे पहले हम login करेंगे और login करने के बाद user create करेंगे login करने के बाद आपने जाना है administrator में administrator में पहला option आएगा company supervisor वहाँ पर option आएगा create user create user में click करने के बाद आपने admin वाला यानि जो store owner होगा उनका password डालना है उनी के password user ID से ही user create होगा यहाँ पर user ID हमने बना दी user का name दे दिया password दे दिया user की hierarchy select कर सकते हैं यहाँ से then उसके बाद expiry date set कर सकते हैं कि यह user किस date को expire होगा और expiry date हमेशा जो software की license date होगी उससे एक दिल कम रहेगा यानि उसकी date जो less than हो software की license के expiry date से अगर आप उससे ज़्यादा expiry date enter करेंगे तो यहाँ पर आपको notification आएगा कि आपको यह जो expiry date है इससे less रखनी है माल लीजिए हम यहाँ पर इसे 2023 करते हैं answer डालते हैं status किया active किया save किया तो date should be less than by 19 April 2023 तो हम यहाँ पर इसको change करेंगे और 04 कर देंगे and save कर देंगे तो इस तरह से यहाँ पर user create हो जाएगा अब user create होने के बाद user को अगर permission देनी है कि क्या-क्या हो कर सके इस software का use करने पे login करने के बाद user permission पर जाएंगे user id select करेंगे user id select करने के बाद यहाँ पर बहुत सारे forms की permissions दे रखी है मान लीजिए हम billing की बात करें कि उनको हमको बिल की permission देनी है तो यहाँ पर PB पॉस billing आएगा इस पर क्लिक कर देंगे अगर उनको बिल एडिट करने के और permission देनी है तो देंगे नहीं तो बिल एडिट पर यहाँ पर अंटिक कर देंगे कस्टम पर फाइल बनानी है यहीं बनानी जैसे हमारी जहां से दो permission देते हैं बाप billing करने की और कस्टम पर फाइल क्रेट करने की तो यहीं दो forms को लेंगे उसके लावा कोई forms वह उपन नहीं कर पाएंगे सेव कर देंगी सेव करने के पाद हम लॉगाऊट करेंगे लॉगाट करने के बाद यूजर की ऐडी से लोग्यं करेंगे की ए बी सी डाला एंटर किया दैन उसके बाद हम सेल पन इसेल quality करेंगी तो देखिए सेल industria का यहाँ ओपन हो रहा है simply उन्होंने जो भी आइटम है वो search करना है, enter, enter करना है और bill बना देना है, bill बन जाएगा, अगर इस bill edit करना हो तो bill edit का form है, sale में bill modify, तो देखिए यहाँ पी user id password मांगा, हमने उनको permission नहीं लिए इस user id को bill edit करने की, तो जो supervisor user id password है वो हमें provide करना पड़ेगा किसी भी bill को edit करने के लिए, I hope आपको इस समय में आ गया होगा कि किस तरह स्थे आप user create करेंगी और उस user को क्या-क्या privilege देनी है software में वो कैसे define करेंगी, Thanks for watching this video, have a nice day.